Hello everyone, welcome back to our channel. I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, चूहे से लगभग हर घर परेशान ही होता है, क्योंकि फ्रेंड्स ये इतनी चीज़ों को नुकसान करते हैं ना। अगर मिट्टी के घर रहते हैं तो उनमें गड्ढा बना देते हैं। अगर हमारे घर में कोई सामान होता है, कपड़े होते हैं, खाने की चीज़ें होती हैं, उन सबको कुतर जाते हैं और घर में गंदगी अलग से मचाते हैं। फ्रेंड्स, इनके लिए हम कई दवाइयाँ भी बाहर से लेकर आते हैं, जिनसे ये मर जाते हैं ना तो और भी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो आज मैं कुछ ऐसी रेमेडी आपके साथ शेयर करूँगी जिससे ये मरेंगे तो नहीं, बट हमारे घर से गायब हो जाएंगे। चलिए देखते हैं इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। तो फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए हमें तीन चीज़ें चाहिए, जिसमें सबसे पहली चीज़ है चाय पत्ती। तो फ्रेंड्स, हमें इसमें चाहिए चाय पत्ती, बट हम ये वाली चाय पत्ती नहीं यूज़ करेंगे। हम यूज़ करेंगे जो हम चाय बनाते हैं ना, उसमें जो चाय पत्ती हमारी बचती है उस चाय पत्ती का हमें यूज़ करना है। बट हमें हमें इसे ऐसे यूज़ नहीं करना, हमें इसे अच्छे तरीके से वॉश कर लेना है टैप के पानी से, ताकि इसमें कोई भी मिठास ना रहे। ठीक है, इससे इस चाय पत्ती का रीयूज़ भी हो जाएगा और हमारा काम भी बन जाएगा। फ्रेंड्स, मार्केट में तो बहुत दवाइयाँ मिलती हैं, बट उन्हें अगर हम चूहे से उससे भगाने की कोशिश करें ना तो वो इधर उधर मर जाते हैं और फिर उन्हें ढूंढना और गंध अलग से फैल जाती है। बट ये जो घरेलू तरीके होते हैं, इनसे हमारा कोई भी नुकसान नहीं होता है, हमारा काम भी बन जाता है। तो बस यही वाली जो चाय हम बनाते हैं, बस उसी चाय पत्ती को हमें छान लेना है, क्योंकि ये जो चाय पत्ती होती है अच्छे से फूली हुई होती है और इससे ये रेमेडी बहुत अच्छी बनती है। तो इसलिए जब भी आप चाय बनाएं ना, आप इस चाय पत्ती का इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, बस उसे वॉश कर लीजिए। उसके बाद कोई भी बर्तन ले लीजिए जिसमें आपको ये रेमेडी बनानी है, उसमें आपको आटा डाल लेना है। आटा की जगह आप बेसन, चावल का आटा कुछ भी यूज़ कर सकते हो। ठीक है, तो दो से तीन चम्मच मैंने इसमें आटा डाल दिया है और अब हम इसमें मिला देंगे कोई भी मीठी चीज़। अब मीठी चीज़ के रूप में या तो आप शक्कर डाल दीजिए या तो आप कोई भी बिस्किट इसमें ऐड कर सकते हैं। तो मैं इसमें एक बिस्किट ऐड कर दे रही हूँ, क्योंकि चूहे को ना कुछ मतलब खाएं तो उन्हें कुछ मीठा लगे या ऐसी चीज़ें हमें इसमें डालनी है। उसके बाद हमें जो मेन चीज़ है वो है कोई भी एक्सपायर्ड मेडिसिन और जो होती है नैप्थलीन बॉल्स, फिनाइल की गोलियां जो हम कपड़े में डालते हैं। तो ये दो चीज़ें होती हैं फ्रेंड्स जिन जो चूहे को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती हैं और इनसे चूहे ना भाग जाते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं। जब इन्हें वो खाते हैं ना तो उनके गले में एक अलग सा रिएक्शन होता है, जिससे वो इसे मतलब खाने से अवॉइड करते हैं और भाग जाते हैं। आप इस रेमेडी को दो से तीन बार करोगे हफ्ते में तो फिर आप देखोगे चूहे आपके घर से गायब हो जाएंगे। तो मैंने एक नैप्थलीन बॉल्स ले ली है और एक्सपायर्ड मेडिसिन ले ली है। अब इन दोनों को हमें क्या करना है, थोड़ा सा कूट लेना है।
तो आप न्यूज़पेपर की मदद से और जो खलबत्ता होता है या फिर कोई भी भारी चीज़ होती है ना, उससे आप दबाओगे तो ये बहुत अच्छे से कूटा जाएगा। तो चलिए अब हम इसे कूट लेते हैं और कूटने के बाद इसका पाउडर बना लेते हैं, फिर बताती हूँ इसको हमें करना क्या है। तो ये बहुत अच्छे से ये रेमेडी हमारी तैयार हो जाएगी और इसमें कुछ भी हमारा नहीं लग रहा है और इससे क्या होगा, चूहे घर से भाग भी जाएंगे और वो दोबारा नहीं आएंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने कई ऐसी रेमेडीज़ अपने चैनल पे शेयर की हुई है, क्योंकि आप चूहे अगर ज़्यादा है ना तो उन्हें भगाने के लिए आप एक ही रेमेडी का अगर इस्तेमाल करोगे ना तो वो उतना वर्क नहीं करती है। आपको तरह तरह के इंग्रेडिएंट्स लेके इस रेमेडी को बनाना पड़ता है। तो मैंने पहले भी शेयर किया हुआ है और ये मैं फिर आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करना और इससे कोई नुकसान भी नहीं है। तो ये देखिए पाउडर हमारा हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इस पाउडर को जो हमारा चाय पत्ती का मिक्सचर था आटे का, उसमें हम डाल देंगे और हमें बनाना है एक आ, मतलब डो बना लेना है। और इसमें हमें पानी की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने चाय पत्ती को वॉश किया था तो ऑलरेडी उसमें मॉइस्चर था, थोड़ा सा वाटर था ही उसमें। तो बस इससे हमें एक डो बना लेना है। और ये डो फ्रेंड्स बहुत हार्ड भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा कड़ा भी नहीं होना चाहिए। कड़ा रहेगा तो वो खा नहीं पाएंगे। तो इसको अच्छे से आप बना लीजिए डो, अच्छा सॉफ्ट सा सेमी सॉफ्ट डो आप इसका बना लीजिए। तो जो चाय पत्ती का स्मेल है उससे वो अट्रैक्ट होते हैं और जो बिस्किट है उसे वो खाएंगे और जो हमने नैपकिन बॉल्स की थी इससे वो भाग जाएंगे। तो तरह तरह की जो टिप्स होती हैं फ्रेंड्स, इन्हें हमें ट्राई करते रहना चाहिए। इससे क्या होता है, हम अपने घर को अच्छे से मैनेज कर पाएंगे और इस तरीके से जो चूहे हैं इनको, इनसे हम छुटकारा पाएंगे। ये देखिए बहुत अच्छा सा ये सेमी सॉफ्ट डो रेडी हो गया है। अब हमें इसके बना लेने हैं छोटे-छोटे गोले। तो फ्रेंड्स आप चाहो ना तो इसके छोटे-छोटे गोले भी बना सकते हो। अगर आप चाहो ना तो जैसे आपके पास लेफ्ट ओवर रोटी बची है ना, तो इस मिश्रण को थोड़ा सा और गीला करके उस रोटी पे फैलाकर भी आप गैस के नीचे रख सकते हो। रोटी ना रखना चाहो तो न्यूज़पेपर पे भी आप इसे फैला के रख सकते हो। तो आप इसे तई कई तरीक़ों से यूज़ कर सकते हो। और गोले आप बहुत बड़े ना बनाएं और बहुत छोटे ना बनाएं, इतने बनाएं कि वो खा सके, ठीक है। तो मैंने ये कुछ गोले बना दिए हैं। अब आपको इसको जगह-जगह पे रख देने हैं जहाँ से आपको लगता है कि ये आते हैं। अब जैसे किचन के प्लेटफॉर्म पर, गैस के पास, खिड़की के पास, विंडो के पास, नीचे आपका रैक जहाँ सिलेंडर रखते हैं वहाँ पर, मतलब ऐसी ऐसी जगह जहाँ आपको लगता है कि हाँ यहाँ चूहे आ रहे हैं और नुकसान कर रहे हैं, खा रहे हैं, उन सारी जगहों पे आप इसे रख दीजिए। इसे जब वो आएंगे और खाएंगे ना, फिर वो खाने के बाद सीधे बाहर भागेंगे, फिर नहीं आएंगे। अच्छा, ये रेमेडी आप दो से तीन बार ज़रूर ट्राई करना ताकि वो हमेशा के लिए आपके घर से हट जाएं।
तो फ्रेंड्स, आज की रेमेडी आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और इसे ज़रूर ट्राई करना। और अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके और आप इस वीडियो को एंजॉय कर सकें। तो बस ये थोड़े बहुत बचे थे, इनका भी मैं गोल बना के इनका भी यूज़ कर लूँगी। तो बस फ्रेंड्स, आज की वीडियो बस यहीं तक थी। आई होप आपको पसंद आई होगी। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। मिलेंगे कल फिर न्यू वीडियो में। तब तक अपना और अपनों का ध्यान रखिए and thank you so much मेरी वीडियो देखने के लिए। Bye bye and take care.